दर्शकों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं नियूस डियनन में और हमारे साथ हैं हलका पायल के उमिद्वार हर्शित कुमार शीतल जी हर्शित जी बहुत बहुत स्वागत है पहले तो आपको बहुत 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 बदाईया कि आपको अकाली दल सहियों की तरफ से चुना गया है कैंडिडेट के तौर पर पायल कॉंसिट्वेंसी से क्या कहना चाहते हैं अब अपने वोटर्स के सबसे पहले तो मैं हार्दिक अभार व्यक्त करना चाहता हूँ भारती जनता पाल्टी और मैं हार्दिक अभार व्यक्त करता हूँ शिरुमनी अकाली दल स्युक्त से जिनके प्रेजिज़ेंट साब सुकदेव सिंग धिंटसा जी सरदार जी जिनोंने मुझे पायल करने के लिए उमीद वर घोशित किया और वोटर्स के लिए मैं ये अपील करता हूँ कि आप पंजाब में पायल में परवरतन लेके आना है हमें सभी को जैसे अब पंजाब के जो हलात है जो मैंने पायल कॉंसिज़ेंसी में जाकर देखा है तो वहां पर देखने में क्या म में आपधे की लिए जो हैल्त की सुवड़ाई है यो एग्योकेशं से रिलेटर सुवड़ाई यहां तक की महला जो डिस्पैंसरिस होती है जहां उस चीज की भी सुवड़ा नहीं है जी तो हम वाटर्स को अपील करते हैं हम हलके का विकास भारती जनता पाल्टी, काली दर स्युक्त के साथ मिलकर पाइल की नुहार बदलेंगे आप सभी का साथ और स्योग चाहिए जी और कौन से खास मुद्दे लगते हैं आपको शीतल जी जो आपको लगता है जो एक बहुत ही आम इंसान की जरूरत हो सकती है पाइल में और जो अभी तक पूरी नहीं हु पहले तो वहां इंडरस्टी लेखे आएंगे हम जिससे लोगों को रजगार मिलेगा और इंडरस्टी के साथ हमने देखा कि वहां जो हमने स्कूलों के खलाद देखे जो भविश्य जो हमारा जो है वो आने वाली जनरेशन है बच्चे हैं तो वहां स्कूलों में देखा कह परती जंता पाल्टी का है और उसके अलावा जो बेसिक नीड्स है लोगों की जैसे आप मानो सडके सडको का वहां हाल बहुत बुरा है जी कही लाइट बबस्ता नहीं एक्सिजेंट होने के कही जगा चांसिस हैं तो कई एरिये मैंने ऐसे देखे जहां पर मैं हैरान हूं इस जो चोन मैनिफेस्ट होगा शीरोमनी अकाली दल भारती जंता पाल्टी पंजाब लोग कांगस का उसके एजेंडे में ही पाइल का विकास है तो हम जो बेसिक मुद्दे है वो हमने चोन मैनिफेस्ट में अर्रड़ी डाल रखे है जी दर्शकों पाइल एक ऐसा हलका है जिसने पंजाब को मुख्यमंत्री भी दिया और हम उमीद करते हैं कि पाइल से हरशित कुमार शीतल जो की उमिदवार है इस समय अकाली दल संयुक्त पंजाब लोग कॉंग्रेस और भारतिय जंता पार्टी के संयुक्त रूप से करते हैं कि जो विश्वास के साथ ये पाइल में काम करना चाहते हैं उस सपने को ले करके ये आगे बढ़ेंगे और जो वहां की आम जंता की जरूरत हैं उसको पूरा करने के लिए भी ये निरंतर प्रयतनशील रहेंगे धन्यवाद धन्यवाद